नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। कश्मीर में महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रशासन कई तरह की पहलें कर रहा है। साथ ही बच्चियों की शिक्षा पर भी विशेष ध्यान दिया जा रहा है। कश्मीर में खेल और विज्ञान में रुचि रखने वाली लड़कियों के लिए तो कई योजनाएं प्रशासन की ओर से चलाई जा रही हैं। इसी के साथ ही लड़कियों को आत्म सुरक्षा के लिए भी प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है ताकि जरूरत पड़ने पर वह अपनी सुरक्षा खुद कर सकें। इसी कड़ी में कश्मीर के बडगाम में लड़कियों को स्कूल में Martial Art की ट्रेनिंग दी जा रही है। यहां प्रशिक्षण प्राप्त करने वाली लड़कियों का कहना है कि यह बहुत ही सराहनीय पहल है जिससे हर लड़की को जुड़ना ही चाहिए। वहीं प्रशिक्षक ने कहा कि लड़कों के बीच ड्रग्स का सेवन काफ़ी देखने को मिल रहा है, इसलिए यह जरूरी है कि लड़कियों को अपने बचाव के लिए ट्रेनिंग दी जाए।
यहाँ पे बडगाम में ऐसा कुछ भी नहीं था Sports के हवाले अगर हम नज़र डालेंगे तो यहाँ पे ऐसा मुझे कुछ नहीं लगा। फिर मैं यहाँ पे डीसी साहब के पास आया था, जो न्यू डीसी साहब आए हैं यहाँ पे या एसएसपी साहब, उन्होंने भरपूर सपोर्ट किया। इन्होंने बोला यहाँ पे सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग मिलनी चाहिए Girls को, क्योंकि यहाँ की जो Girls हैं वो अपना दिफा खुद ब खुद करें। जो आज हमारे जम्मू-कश्मीर रियासत में जो इस टाइम ड्रग्स की बीमारी दिन ब दिन फैल रही है, तो उस चीज़ को रोकथाम लाने के लिए मेरे ख्याल से self defence, sports, cricket, different different games में बच्चे पार्टिसिपेट करने चाहिए।
हम यहाँ पे टाइकोंडो सीख रहे हैं क्योंकि ये सेल्फ डिफेंस है। जब हम कहीं कहीं जाते हैं, ट्यूशन व्यूशन जाते हैं तो हम हमारे पीछे बॉयज़ वॉयज़ आते हैं, तो हम यहाँ पे टाइकोंडो की ट्रेनिंग ले रहे हैं। ये बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि जब हम जब हम कहीं जा रहे होते हैं तो बॉयज़ हमारे पीछे होते हैं और हम खुद ही उसका मुकाबला कर सकते हैं।
हम टाइकोंडो की ट्रेनिंग ले रहे हैं। हम जो सैयद शुजात सर है, इसका हम बहुत शुक्र अदा करते हैं। हमें पहली बार ज़िंदगी में मौका मिला है खेलने को, तो हम बाकी लड़कियों को भी ये कहते हैं कि वो इस फील्ड में आए, ये बहुत अच्छी गेम है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।